कि यह देखिए रखखा हुआ है अब आपको खौल के लिखाते है यह देखिए घना 4 चार है दोस्तों आप सब का हेलो दोस्तों आप सब का इस्तिक्बाल है न्यू ब्लॉग में आज हम आपको दिखाने जा रहा है कि हमारे घर पे खरगोस भी है कबूतर भी है और मुर्गी भी है और देखो अभी छटपे हैं और छटपे इधर देखिए यह तर यह बैठे हुए ना और नीचे यह बैठे ह दा रहे हैं और बहुत सारे तो उड़ गये हैं तो आपको दिखाते हैं तरफ का मोसम देखिए बादल बना हुआ है जवर्दस्त और इस तरफ देखिए एकदम हरियाली है ग्री और मेरे वहां भी लगे हुए पेड़ तो मेरे मेरे जब वहा था मेरे प्लेटलेस गई थी तो हम इसको बहुत पीए थे भाई चार-पांच बार पीए थे अभी भी सरकात दर्थ थोड़ा हलका फुलका है और आपको दिखाते हैं यह देखिए गाइस लोकेट इस देखिए नीचे देखिए उपर भी बैठे हुआ है यह अला जो है ना यह सब को उड़ा दे जा रह तो चलßी पेड़ने की कोशिश करते हैं म dei है कि म η अरे रुक जाए रोग जारुई जा अरुक जारुई अजै रुक भग गगे भगे या आइ सी अजट वह देखिए वो देखिए वो देखिए यस तरण फंट ज़ा यह देखिए यह बाड़ गया है देखा गाइस यह इधर देखिए जल्बा चल ला है यह जो ना बहुत खत्रनाक है भाई उड़ा ले जाता है और आता है कि दो दो दिन बाद आता है अब इधर देखिए आप तक तक थोड़ा खापी रहे हैं वो लोग कि कि अलग अलग विराइटी है सब अपने में एक नमबर के हैं देखिए सबसे का जब का कौन सा है हम आपको चलते हैं खर्वोज दिखाने चले कि बच्चे एक नहीं है चार चार बच्चे है तो आपको खर्वोज की बच्चे दिखाते पहले गाइस यह देखी रखा हुआ है अब आपको धिखाते हैं खोल के दिखाते हैं यह देखिए और जब पहले कि बुकिंग हो गई यह सब चिल जाएंगे तो रखते हैं अभी यह 10-15 बीज दिन की हुए है ठीक है तो इसको रखते हैं फिर चलते हैं तो आपको अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा प्लीज लाइक करें मेरी वीडियो को चैनल मेरा वीडियो सब्सक्राइब करें मिलते हैं इनक्ति वीडियो में तब तक के लिए जाहिन